है दोस्तों आपका बहुत स्वागत है इस चैनल पर आज मैं आपको बताने वाला हूँ आप खुद गर बैठे ही तयार कर सकते हैं एक ऐसा फेशल स्क्रब जिसकी मदद से आप अपने चेहरे के अंचाहे बालों को दूर कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं लड़कियों क चेहरे पर अंचाहे बालों के कारण खुक्सूर्ती में दाग लग जाता है और बद्दा दिखने लगता है जिसे निकलवाने के लिए कई तरह के ट्रीक्मेंट करवाने वड़ते हैं थ्रेडिंग और वेक्सिंग को चेहरे पर करवाने से असहनिय दर्द उत्पन्द होने लगते हैं साथ ही इसके कई सारे side effects भी देखने को मिलते हैं लेकिन अब और नहीं आज मैं आपके साथ share करने जा रहा हूं कुछ खास tips जिसकी साहता से आप भी अपने चेहरे के अंचाहे बालों को बिना किसी दर्द और side effects के आसानी से दूर कर सकते हैं तो देर किस बात की ह आई ये जानते हैं इनके बारे में पहला है संत्रे के छिल्के के powder का scrub इसके लिए आपको चाहिए होगा एक चंदन पौडर एकशंत्य संत्रे के छिल्के का powder एक छम्मच भरे मोंगल का powder एक चम्मच घुलाब जल और एक चंश नेबू का रस बनाने और लगाने का तरीका इन सबी चीजों को एक साथ मिलाकर पेस्ट बना लें फिर इसे अपने चेहरे पर लगाएं 15 मिनट तक इसे चेहरे पर रहने दें ट्राइ होने के बाद इसे उंगलियों से धीरे धीरे गोल गुमाते और मसाज करते हुए हटा दें दूसरा है कलोंजी का स्क्रब इसके लिए आपको चाहिए दो चम्मच स्किम्ड मिल्क या फिर कच्चा दूद एक बड़ा चम्मच कलोंजी के बीच इसके अलावा शहद और ओट्स पाउडर आपके आभिशक्ता अनुसार बनाने और लगाने का तरीका सबसे पहले कलोंजी क के बीच को दूद में बिगोकर रख दें दस मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ दें ताकि कलोंजी के बीच मुलायम हो जाएं फिर इसमें ओट्स पाउडर और शहद मिलाएं आपका स्क्रब सैयार है आप इसे चेहरे पर लगाएं और सूखने दें सूखने के बाद इसे हलके हाथों से गौल-गौल मसाज करते हुए स्क्रब को ओठा ले इन इस करफ को लगाने से पहले चेहरे को अच्छी तरह से ढोने और फिर इस क्रफ को लगाएं अगर इने लगाने या स्क्रब करने में कोई ऐसे हचता मैसूल हो तो तुरंट इसे पानी से हटा दें इसके लग लोग व्यविक तर वीडिए गुटिए लुटि कि अच्टिए लुटिए लुटिए और लुटिए टॉटिए तॉटिए लुटिए लुटिए